मैं डॉक्टर मधु गुप्ता एक बार फिर अपने एक नए वीडियो के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी परंपरागत वेशभूषा के साथ मणिपुर का उत्तरीय और उत्तराखंड की टोपी में नजर आए तो एक बार तो उनको देखते ही पराक्रमी वीर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की स्मृति मेरे मन मस्तिष्क पर उभर आई। फिर लगा जैसे उन्होंने आईएनए की टोपी पहन रखी है, पर जब प्रधानमंत्री की टोपी का क्लोजअप देखा तो उस पर दिखा हिमालय के सम्राट कहा जाने वाले फूल की आकृति ब्रह्म कमल। जी हाँ, जिस ब्रह्म कमल को देखकर प्रधानमंत्री भी हैरान रह गए थे और अपनी केदारनाथ पूजा में भगवान शिव को उन्होंने यही पुष्प चढ़ाया था। क्या है यह ब्रह्म कमल, क्यों इतना विशेष है ये ब्रह्म कमल? इस वीडियो में आगे चलें साथियों, उससे पहले मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और यदि पसंद आए वीडियो तो उसको शेयर करना भी ना भूलें। देव पुष्प ब्रह्म कमल अपने दैवीय गुण और अलौकिक आभा के कारण ही उत्तराखंड का राज्य पुष्प घोषित किया हुआ है। ब्रह्म कमल पुष्प का हिंदू धर्म में काफ़ी अधिक महत्व है। नंदा देवी को यह पुष्प अत्यधिक प्रिय है। नंदा देवी के अलावा केदारनाथ और बद्रीनाथ में भी यह पुष्प देवताओं पर चढ़ाया जाता है। ब्रह्म कमल को ब्रह्मदेव का प्रिय फूल माना जाता है। मान्यता है कि दुनिया की रचना ब्रह्मा ने ही की थी और यही फूल उस समय उनका आसन बना था। महाभारत और रामायण में भी इस ब्रह्म कमल के काफ़ी चर्चे मिलते हैं। ऐसा कहा जाता है कि रामायण में जब लक्ष्मण के बेहोश होने के बाद उनका उपचार हुआ और उपचार होने पर जब वो ठीक होकर उठ बैठे तो देवताओं ने स्वर्ग से जो फूल बरसाए थे वे ये ब्रह्म कमल ही थे। माना जाता है कि देवताओं के ये फूल हमारी सारी इच्छाओं को पूरा करते हैं। उत्तराखंड के ऊंचे पहाड़ों पर खिलने वाले फूल ब्रह्म कमल की खुशबू बेहद मादक होती है। आप उत्तराखंड में पिंडारी से लेकर चिफला, रूपकुंड, हेमकुंड, ब्रजगंगा, फूलों की घाटी, केदारनाथ में भी इस फूल को खिलते देख सकते हैं। साल में साल में केवल एक बार खिलने वाला यह फूल पूरी तरह से खिलने में दो घंटे लग जाते हैं इसे। तब यह दो घंटे में आठ इंच तक खिल जाता है और कुछ घंटों के बाद ही खिलने के बाद बंद भी हो जाता है। इस बार यह फूल अक्टूबर में खूब देखने को मिला, इसे देखकर विशेषज्ञ हैरान हो उठे। माना जाता है कि कोरोना के कारण अब की साल सैलानियों के न होने के कारण प्रदूषण का स्तर काफ़ी घट गया था और उसका असर इन फूलों पर देखने को मिला। वे बहुत कम ऊंचाई पर और बेमौसम ही खिल रहे थे, मुस्कुरा रहे थे। इनका वैज्ञानिक नाम सासेरिया ओबोवेलेटा है। इस फूल का कई औषधियाँ बनाने में भी प्रयोग किया जाता है। इसके राइजोम में एंटीसेप्टिक होता है, जिसे जले कटे में इसका उपयोग किया जाता है। ब्रह्मकमल से कैंसर जैसी असाध्य बीमारियों का इलाज का भी दावा किया जा रहा है। इसके अलावा लिवर संक्रमण में तो ये रामबाण माना जाता है। हड्डियों के दर्द में भी ये राहत देता है। साथ ही यौन रोग और कई संक्रमण रोगों में ये राहत प्रदान करता है। स्थानीय स्तर पर इसे और भी कई रोगों के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि इसकी अभी वैज्ञानिक पुष्टि होनी बाकी है, पर अपने दैवीय गुण और आज प्रधानमंत्री की टोपी पर अंकित इस पुष्प ने भारत के स्वर्णिम भविष्य के हमारे सामने कई नए प्रतीक, कई नए संकेत दे दिए हैं। धन्यवाद।